मेरे प्यारे भक्तों, मैं अपने चैनल Parmatma ki awaj में आपका हृदय से स्वागत करता हूँ। आज मैं आपको माता वैष्णो देवी की कथा सुनाने जा रहा हूँ। मेरे भक्तों, माता वैष्णो देवी ने त्रेता युग में समस्त जीवों के कल्याण एवं रक्षा के लिए एक राजा के यहाँ राजकुमारी के रूप में अवतार लिया। मेरे भक्तों, माता वैष्णो देवी का मंदिर जम्मू के त्रिकुटा पर्वत पर एक अति भव्य प्राचीन गुफा में है, जिसे माता वैष्णो देवी के रूप में जाना जाता है, जिन्हें देवी महाकाली, महालक्ष्मी, महासरस्वती का रूप माना जाता है। भारतवर्ष के लाखों भक्त हमेशा माता के दर्शन को जाते हैं। यह स्थान अति पवित्र माना जाता है। मेरे भक्तों, ऐसी कथा प्रचलित है कि माता वैष्णो देवी के एक परम भक्त थे जिनका नाम श्रीधर था। एक बार श्रीधर को रात में स्वप्न आया कि आप भंडारा करें, परंतु श्रीधर बहुत गरीब थे। उन्होंने सोचा भंडारा कैसे होगा, अतः रात भर चिंता में श्रीधर और उनकी पत्नी परेशान रहे। सुबह उन्होंने देखा कि भंडारा का आयोजन शुरू होने जा रहा है। उन्होंने देखा कि एक छोटी सी कन्या उनकी कुटिया में पधारी है, उसके साथ भंडारा का आयोजन चल रहा है। लोग वहाँ आने लगे तथा भंडारा खाकर लोग संतुष्ट होने लगे। मेरे भक्तों, वहाँ मौजूद भैरवनाथ ने अपने खाने के बजाय जानवरों के खाने के लिए भंडारा मांगा। वहाँ मौजूद उस कन्या ने भंडारा के लिए मना कर दिया। उसके बाद उसे अपना अपमान बर्दाश्त नहीं हुआ। उसने कन्या को पकड़ने की बहुत कोशिश की, मगर वह कन्या अंतर्ध्यान हो चुकी थी। मेरे भक्तों, श्रीधर की बहुत लालसा थी कि माँ उन्हें दर्शन दें, अतः माता ने श्रीधर को दर्शन दिए। उन्होंने त्रिकुटा पर्वत पर एक गुफा दिखलाई जहाँ उनका मंदिर है। इसके बाद से ही सारा संसार माता वैष्णो देवी के मंदिर को जानने लगा। मेरे भक्तों, माता की दर्शन यात्रा लगभग 24 किलोमीटर लंबी है। यह यात्रा कटरा से शुरू होती है और भक्तजन सीढ़ी बैठने की व्यवस्था तथा पानी इत्यादि का इंतजाम होने के कारण माता के दरबार तक पहुंच ही जाते हैं। माना जाता है कि माता के दर्शन एक बार जो कर लेता है वो पाप मुक्त हो जाता है। ओम श्री वैष्णवी नमः, यह माता वैष्णो देवी का प्रसिद्ध मंत्र है। इसका जाप करता हुआ जो प्राणी माता के दरबार तक पहुंचता है वो हर कष्टों से मुक्त हो जाता है। मेरे भक्तों, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें तथा मेरे।